ईंहीं हम आपको दिखांग जा रहे नाम उट्थम के बाठेद मित शंजाें गुपता और यह होटी सी गाड़ी सॉताय जिसे हम कहते हैं चोखा बाति यहां पर हमारा यह यह जो आपको देख रहे हैं यह Speech यहां पर अभी हम लोगोंने पूरा समाल यहां पर हमारा काम हो रहा है यह यह मिश्टर दूर्गेश के मट लगे जब यह करता है है देखिए दोस्तू यह जू देशी खाना जो बनता है बड़ी स्टाइले से बनता है आईए हम आपको ले चलते हैं तो दोस्तों इसका वर्णा हमारे कुप्ता जी करेंगे यह जो पाल्टी होती है दोस्तों मैं बैठ कर भूंज कर खाने की और चाहे आप भरता रोटी खाईए चाहे आप नॉन बिच खाईए चाहे आप अंडा कर कर जब खाते हैं तो वाकी में दिल खुश हो जाता है जैसा कि आप देख सकते हैं अभी मैं रुकिया और कुछ आपको दिखाता हूं वन सेकेंड यह सारी समगरी यह समगरी अभी बहुत यह बची हुई समगरी है इतना समाना भी बच गया है बाकी सभी वहां पे काम लग हैं और सब लगे हुए हैं सब अपने अपने तरीके से स्वादिस्थ मज़ा आ जायेगा और देखें कितनी खुबशूरत सी जेगे पर बैठे हुए हैं यहां सिर्फ आपको आम ही आम के पेड़ मिलेंगे कम से कम यहां दो से ड़ाई सो पेड़ आम बहुत ही घने जगे प कुछ है यहां बस यह इंजवाइमेंट करने आते ही हमाई सूटिंग की जगह है यहां जब आदमी फ्री रहता है तो सूट भी कर लेता है तो गाइज कभी भी दोस्तों के साथ बैठिये मिल्ये खाईए और मज़ा आता है बहुत मज़ा आता है इंज्वाय करता है अदमी और जीवन में कभी-कभी ऐसे पलाते हैं लेकिन महीने में सब्ता में आप कभी भी बैठ कर दोस्तों के संग खाईए कोई भी छोटी सी पार् फूटा हुआ घर है उसी कियार में हमारा चूला बना हुआ है और उसी चूले पर आज पुरा पकवान तैयार हो रहा है तो दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया